हेलो एवरीवन, नमस्कार, मैं रक्षित गुर्जर स्वागत करता हूं आप सभी का Akshvaat के यूट्यूब चैनल पर। सो आज की वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे Economics Class 12th का हमारा चैप्टर नंबर 6 जो है बैंकिंग से रिलेटेड। पिछली वीडियोस में हमने देखा था कि जो केंद्रीय बैंक के मुख्य कार्य होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं और कुछ कार्यों को हमने इससे पिछले वाले वीडियोस में कंप्लीट कर लिया था। वो सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी Akshvaat के यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम इसके जो लास्ट के दो इंपॉर्टेंट कार्य होते हैं केंद्रीय बैंक के, उनको समझने वाले हैं। इसका एक कार्य होता है समाशोधन गृह का कार्य और दूसरा होता है साख नियंत्रण का कार्य। तो इन दोनों कार्यों को हम समझेंगे इस वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि समाशोधन गृह का कार्य क्या होता है केंद्रीय बैंक का। केंद्रीय बैंक समाशोधन गृह का कार्य करता है। समाशोधन का मतलब होता है क्लियरिंग करवाने का काम, यानी कि जैसे अगर एक बैंक दूसरे बैंक को चेक देता है तो उन चेक को क्लियर करवाता है केंद्रीय बैंक। अब ये कैसे करवाता है? फॉर एग्जाम्पल दो कमर्शियल बैंक है अभी अर्थव्यवस्था के अंदर और दोनों का अकाउंट केंद्रीय बैंक के पास है। हमें पता है जितने भी कमर्शियल बैंक है सबको अपना अकाउंट रखना पड़ता है केंद्रीय बैंक के पास में, तो दोनों का अकाउंट है केंद्रीय बैंक के पास। अब एसएनबी बैंक ने एक चेक बनाया है 15,000 का पीबीआई बैंक के नाम पर कि वो अपने बैंक में से इसको 15,000 रुपए देगा, और पीबीआई ने एसएनबी के नाम पे बनाया है 10,000 रुपए का चेक कि ये पीबीआई इसको 10,000 रुपए देगा एसएनबी को। तो अब होगा क्या, ये इसको 15,000 देने पड़ेंगे, इसको 10,000 देने पड़ेंगे और ऐसी बहुत सारी ट्रांजैक्शन होती है। तो या तो ये कैश इसको दे और ये कैश इसको दे, तो इसमें बहुत ज्यादा झंझट हो जाता है। तो केंद्रीय बैंक इनके काम को आसान करने के लिए क्या करेगा, ये दोनों के बीच में चेक का समाशोधन कर देगा, यानी कि दोनों के बीच में जो चेक क्लियरेंस के काम होता है उसको आसानी से कर देगा। ये इसके अकाउंट में से 15,000 इसको दे देगा और इसके अकाउंट में से 10,000 इसको दे देगा। तो चेक क्लियरिंग का जो इनका काम होता है उसको बड़ी आसानी से करवा देता है सेंट्रल बैंक। दोनों के जो अकाउंट है उनके बीच में से पैसा चला जाता है, यानी कि उनको नगद किसी को पैसा देना नहीं होता, उनके अकाउंट में से इतना पैसा डिडक्ट होकर दूसरे बैंक में चला जाता है। तो दोनों कमर्शियल बैंक के बीच में जो काम होता है आसानी से करवाने का वो केंद्रीय बैंक का होता है। दोनों के बीच चेक समाशोधन केंद्रीय बैंक में उनके खातों के माध्यम से होता है, यानी कि जो भी इन दोनों के केंद्रीय बैंक में अकाउंट होंगे उन दोनों अकाउंट के माध्यम से ही चेक क्लियरिंग का काम हो जाएगा। यह नगद हस्तांतरण को कम कर देता है, दोनों को एक दूसरे को नकदी देने की कोई जरूरत नहीं होती और नगद हस्तांतरण का काम को ये स्टॉप करवाता है और उसको कहीं ना कहीं रोक लगवाता है। तो समाशोधन गृह का कार्य का मतलब होता है कि केंद्रीय बैंक समाशोधन गृह का काम करवाता है, यानी कि जो चेक क्लियरेंस होता है उसको आसानी से करवाता है। इसके बाद में जो इसका लास्ट काम होता है केंद्रीय बैंक का वो होता है कि साख का नियंत्रण करता है। हमें पता है अर्थव्यवस्था के अंदर जो मुद्रा होती है तो उसको नियंत्रण में कौन रखता है, केंद्रीय बैंक रखता है। केंद्रीय बैंक वाणिज्यिक बैंकों की साख सृजन की शक्तियों को नियंत्रित करता है।
और अर्थव्यवस्था में मुद्रा की पूर्ति को ज़्यादा करवा देता है या कम करवा देता है। हमें पता है कि जो कमर्शियल बैंक होते हैं वो साख का सृजन करते हैं, यानी कि मनी को क्रिएट करते हैं। मनी क्रिएशन ये कैसे करते हैं उसको भी हमने अपनी पिछली वीडियो में देखा था कि जितने कमर्शियल बैंक है वो उनके पास में जो भी मांग जमाई होती है उसके माध्यम से साख सृजन करते हैं, यानी मनी क्रिएट करते हैं। अब जब केंद्रीय बैंक को ये लगता है कि मार्केट के अंदर ज़्यादा महंगाई बढ़ रही है तो उनकी जो मनी क्रिएशन की पावर होती है कमर्शियल बैंक की उसको कम कर देता है। और जब उसको लगता है केंद्रीय बैंकों की अर्थव्यवस्था के अंदर ज़्यादा मंदी आ गई है और उस टाइम पे लोगों को ज़्यादा पैसा चाहिए होगा तो वो कमर्शियल बैंक की जो साख सृजन की शक्ति होती है उनको बढ़ा देता है। तो इसमें यही है कि जो साख का नियंत्रण होता है अर्थव्यवस्था में वो केंद्रीय बैंक के हाथ में होता है। जो मनी क्रिएशन की पावर कमर्शियल बैंक को दी गई होती है उसके माध्यम से या तो ये उसको बढ़ा देगा या उसको घटा देगा। तो जब मुद्रास्फीति होती है महंगाई के टाइम पे मुद्रा की पूर्ति को कम कर देगा और मुद्रा स्फीति में यानी कि जब मंदी होती है तो ये मुद्रा पूर्ति को ज़्यादा बढ़ा देता है केंद्रीय बैंक। तो ये थी हमारी वीडियो जिसमें हमने इसके जो दो इंपॉर्टेंट कार्य थे उनको समझ लिया है। I hope आपको ये समझ में आया होगा और यहाँ पर हमारा ये वाला टॉपिक हो जाता है कंप्लीट कि केंद्रीय बैंक के मुख्य कार्य कौन कौन से होते हैं। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो सीरीज में, तब तक के लिए खुश रहे, स्वस्थ रहे और जुड़े रहे Akshvaat के साथ। जय हिंद, जय भारत।